लोकसभा चुनाव में अंतिम चरण का मतदान अभी बाकी है, लेकिन उससे ठीक पहले मणिशंकर अय्यर के एक लेख ने फिर से नया विवाद खड़ा कर दिया है। 2017 में उन्होंने जो बयान दिया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर के, आज उन्होंने कहा है कि इस पर वो कायम है। क्या सोचते हैं इस पर? मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवराज सिंह चौहान इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। कैसे लेते हैं सर इसे? थोड़े दिन पहले सैम पित्रोदा और अब एक मणिशंकर अय्यर का फिर से।
कांग्रेस की सोच में नीचता है, कांग्रेस के विचार में नीचता है, कांग्रेस के कर्म में नीचता है। कांग्रेस के नेता होड़ लगी है मोदी जी को गाली देने के लिए, कौन कितनी बड़ी गाली देता है। मणिशंकर अय्यर हो, सैम पित्रोदा हो, खुद राहुल गांधी हो, दिग्विजय सिंह हो, शशि थरूर हो, एक लंबी सूची है जो मोदी जी को गाली देते हैं। मैं केवल इतना कह सकता हूं कि एक समय महात्मा गांधी जी ने यह कहा था आज़ादी के बाद कि कांग्रेस का उद्देश्य पूरा हो गया, खत्म कर दो, समापन कर दो। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उनकी बात नहीं मानी, लेकिन आज राहुल बाबा की कांग्रेस ये जिद ठाने बैठी है कि वो ऐसी हरकतों से कांग्रेस को ख़त्म करेगी। मणिशंकर अय्यर ने 2014 में कहा था तो कांग्रेस 44 सीटों पर सिमट गई थी। अब उन्होंने कहा है तो जनता सबक सिखाएगी। बर्बाद गुलिस्तां करने को बस एक ही उल्लू काफ़ी है, हर साख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा। मैं राहुल गांधी से ये नहीं कहूँगा कि माफ़ी मांगे, क्योंकि जिनके सोच में ही नीचता समाई हुई है वो क्या माफ़ी मांगेंगे, लेकिन वो ऐसी हरकतों से कांग्रेस को समाप्त जरूर कर देंगे।
हाल ही में जब सैम पित्रोदा का बयान आया था तो राहुल गांधी ने कहा था कि इस कांग्रेस से इत्तेफाक नहीं रखती, सैम पित्रोदा को माफ़ी मांगनी चाहिए। इस पे आपको लगता है कि वो मणिशंकर अय्यर को कहें माफ़ी मांगनी?
देखिए, एक तरफ वो माफ़ी मांगने की बात करते हैं और दूसरी तरफ वो प्रेरित भी करते हैं, चौकीदार चोर, ये ये शब्द किसने कहे? राहुल गांधी पहले इसके लिए माफ़ी मांगे मोदी जी से, जनता से, देश की जनता से, भारत से माफ़ी मांगे सर।
अगर मोदी जी की बात करें तो इसके अलावा भी हम देख रहे हैं कि राजस्थान में भी कांग्रेस की सरकार बनी है, वहाँ पर पाठ्यक्रम में जो है एक नया एक पूरा पैराग्राफ जोड़ा गया है जिसमें बताया गया है वीर सावरकर ने किस तरीके से, उसमें बताया गया है कि अंग्रेज़ों के सामने उन्होंने दया मांगी, माफ़ी मांगी, इसको जोड़ा है, इसको लेके भी विवाद हो रहा है।
ये भी कांग्रेस की नीच प्रवृत्ति है। स्वतंत्र वीर सावरकर, जिनका पूरा जीवन ऐसी क्रांति गाथा से भरा हुआ है कि जिस पे देश गर्व करता है, हम गर्व करते हैं, जिनको एक जन्म में, जिनको अपने जीवन काल में दो दो आजीवन कारावास की सजा मिली, वो स्वतंत्र वीर सावरकर, जिन्होंने बैरिस्टर की डिग्री लेने से इसलिए इनकार कर दिया था कि तब ब्रिटेन की महारानी के प्रति वफादारी की शपथ लेनी पड़ती थी, बाकी ने तो सबने शपथ ली। वैसे क्रांति के प्रतीक भारत के आज़ादी की लड़ाई के महानायक स्वतंत्र वीर सावरकर के बारे में इस तरह का सोच कांग्रेस का, मैं उसकी निंदा करता हूं। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और इसके लिए कांग्रेस को, कांग्रेस की सरकार जिम्मेदार है और इसके लिए भी राहुल गांधी को माफ़ी मांगनी चाहिए।
एक सवाल बस ये रहेगा कि ममता बनर्जी लगातार हमला कर रही हैं, बोली कि आरएसएस के लोग जो हैं वो उनको केंद्रीय बलों की यूनिफॉर्म में बंगाल भेजा जा रहा है मतदान की ड्यूटी पे, और नरेंद्र मोदी से वो इंच बाय इंच बदला लेंगी। ये दो बड़े बयान उन्होंने कर लिए।
दीदी तो कुछ भी कह सकते हैं, हाँ, पुलिस की बेस में आरएसएस वाले जा रहे हैं, <laughs> इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है। ये जो बदला लेने की मानसिकता है, हम दीदी की बदला लेने वाली मानसिकता को कुचल देंगे और जो कर रही हैं वो, अभी अरविंद मेनन जी पर भी हमला हुआ है वहाँ, वो टीएमसी की सरकार के कफन में अंतिम कील ठोंकने का काम कर रही है। अब टीएमसी का उखड़ना तय है।
एक आखिरी बस सवाल रहेगा, वो ये रहेगा कि उत्तर प्रदेश की जो पूर्व मुख्यमंत्री मायावती, उन्होंने कहा है कि आरएसएस भी जो है वो BJP का साथ छोड़ रहा है, जिस तरीके से अब तक वोटिंग हुई है, ये उन्होंने अभी सब बयान दिया है।
देखिए, बौखला के कुछ भी बयान आजकल प्रतिपक्षी दलों के नेता दे रहे हैं, उनके पाँव के नीचे की जमीन खिसक रही है, वो जानते हैं कि यूपी में भी वो कहीं के नहीं रहने वाली और इसलिए इस तरह के बयान दे रहे हैं।
बहुत बहुत बात करने के लिए थे मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, जिन्होंने बड़ा हमला कहा है, बड़ा हमला किया है कांग्रेस पर, राहुल गांधी पर और मणिशंकर अय्यर पर। कैमरामैन राहुल सिचकर के साथ रवीशपाल सिंह, भोपाल।
लोकसभा चुनाव की हर खबर जानने देखने के लिए आप देखते रहिए MPTak। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा।